बात करते हैं इस question के बारे में यहाँ पर question दे रखा है यह 5, 2, 12, 6, 9, 10, 6, 8 और 4 अभी तक हम लोग अगर देखें बड़ा नंबर देखें चोटा नंबर देखें स्क्वार रूट या क्यू रूट निकाल रहते हैं अब बात करते हैं डिफरेंस की या फिर प्लस की या मल्ट अगरों तो क्या मेरे पास 9 मल रहा है अगर यही लोजिक मेरा इसमें भी verify होता है मतलग 8 आयाता है तो इसका मतलब बे मुझे logic तो मिल गया और उसी logic से मेरा यह answer भी आयगा तो इन दोनों के मैं डिफरेंस करूंगा तो इफरेंस कितना है रहा मेरे पास में 4 और इन दोनों को एड़ किया तो बीच वाला नमबर मुझे मिल नाइन टेन माइनस का 6 इसकल टू 4 4 माइनस का 8 इसकल टू 4 दोनों को एड़ किया तो 8 बहुत सारे स्टुट्ट्स सोचेंगे सर यह नेगेटिव भीता सकता है जब हम गैप निकालता था तो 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 नेगेटिव को इगनोर कर देते हैं चली दोस्तों बात करते हैं इनका डिफरेंस निकाला तो कितना है मेरे पास 1 इन दोनों का डिफरेंस निकाला तो कितना है मेरे पास 6 और दोनों को एड़ करूंगा तो मेरे पास आए 7 और यह 7 है मेरा तो अब आईए कि कौन से ऑप्शन में मेरा ऑप्शन तो C है आपका क्या answer है आप अपने answer हमारे साथ comment box में share कर सकते हैं ये रहा आपके लिए question of the day कि दोस्तों चली मिलते हैं next class में अगली सुब़े 6 बजे साथ बजे बाब बाई